अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बनाएंगे simplechannachat, जिसके लिए मैंने आधा किलो छोले उबाल लिए हैं, जिसे चने भी कहते हैं, और उसमें मैं डाल दूँगी दो मीडियम साइज़ चॉप्ड कटे हुए बारीक चॉप्ड टमाटर और एक चॉप्ड प्याज। प्याज मैं कम डाल रही हूँ क्योंकि RAMZAN है तो रोज़े के बाद आप लोग ने नमाज़ पढ़नी होती है, इसलिए प्याज, कच्ची प्याज का यूज़ ज़रा कम करें। और थोड़ा सा धनिया, ये सब बारीक कटा हुआ हम इसमें डाल देंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे, मैंने आ, बहुत सारा पीस के रख लिया है क्योंकि डिफरेंट डिशेस में, सम, पकौड़ों में, समोसों में, चाट में ये यूज़ होता है। आ, मैंने तीन चम्मच लिए थे ज़ीरे के और तीन चम्मच ही मैंने साबुत धनिया लिया और दोनों को रोस्ट कर लिया था, अच्छे से भून लिया था तवे पे, उसके बाद पीस लिया। अब मैं सिर्फ इसमें एक चम्मच ये डालूँगी, ज़्यादा नहीं। साथ ही मैं लूँगी रैंडम कोई भी आपका चाट मसाला है वो आप ले लें, एक चम्मच आप वो चाट मसाला डाल दें। Then add some tomato potatoes, चार आलू थे जो मैंने चॉप्ड काट लिए हैं। नाउ इमली पल्प हाफ कप। अच्छा, nationalketchup हम यूज़ करते हैं हमेशा, national tomato ketchup and national chilli sauce. आपने इसमें केचप डालना है थोड़ा सा। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चीनी। चीनी से खट्टा मीठा टेस्ट आ जाता है, सो एक चम्मच, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच चीनी डालेंगे। और हस्बे जायका नमक एज़ पर टेस्ट। साथ ही हम ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हम अच्छे से इन तीनों चीज़ों को, सारी चीज़ों को मिला लेंगे। ये मिक्स हो गई है। अब हम इसमें फुल्कियाँ डाल लेंगे। सिंपल बेसन को फेंट के नमक डाल के आपने फ्राई कर लेना है और फिर उनको पानी में डाल देना है। और ये फुल्कियाँ आप इस तरह डेकोरेट कर लें। इसमें डालनी है चटनी दही की, जो सिंपल रायता होता है। दही कम हो, चटनी ज़्यादा हो, क्योंकि ये दही वाली नहीं है। दही वाली भी इंशाल्लाह चाट मैं आपको जल्दी सिखाऊंगी। और ये हमारी channachat, choolo ki chat रेडी है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो kindly try it, like it and share it with your friends. Also subscribe my channel. Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन।